हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग का Surya Technical चैनल में स्वागत है। आज की इस वीडियो में फाइनली आपसे बात करेंगे जो स्टूडेंट का बिहार आईटीआई में थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम आया है उसके लिए बहुत बड़ा अपडेट है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का इंतजार था कि सर थर्ड मेरिट लिस्ट कब आएगा। वो फाइनली रिलीज कर दिया गया है कि थर्ड मेरिट लिस्ट कब आएगा, कब आएगा। तो चलिए आपको एक ऑफिशियल नोटिस रिलीज किया गया है कि आपको क्या है और ऑफलाइन इसका एडमिशन होगा और विलिंगनेस प्रोसेस क्या होती है, पूरी प्रोसेस इस वीडियो में आपको समझते हैं। चलिए उस फाइल को ओपन करके आपको बताते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर चल करके और उसके बारे में थोड़ा कुछ डिटेल्स बतलाते हैं। जिस फाइल में डिलीट डिटेल्स दिया हुआ है उसके बारे में यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर बीसीसी लिख करके सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे बीसीसी बोर्ड का ये ऑफिशियल वेबसाइट है, डायरेक्ट हम आपको उसके होम डैशबोर्ड पे लेकर के चलते हैं। और यहाँ पे फाइनली रात को ये रिलीज कर दिया गया था कि विलिंगनेस के लिए यहाँ पे क्या क्या ट्रेंड कर रहा है। तो यहाँ पे लिखा है details notice regarding willingness of ITI CAT दो हज़ार बीस mop round offline counselling ADOP advertisement number, ये उसका डिटेल्स यहाँ पे पूरी नोटिस दिया गया है, ये उसका शॉर्ट फॉर्म है, तो इस पर उतना नहीं ध्यान देना है। यहाँ पे जो डिटेल्स दिया हुआ है डिटेल्स नोटिस रिगार्डिंग पहले आप लोग समझिए तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो आप खुद से हर बार में कुछ नहीं हो पाएगा आपसे। तो यहाँ पे ये डिटेल्स को नोटिस को थोड़ा डाउनलोड कर लेते हैं। चलिए देखते हैं डाउनलोड करके क्या होता है। तो जब हम नोटिस डाउनलोड करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस प्रकार डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। यहाँ पे थोड़ा डिटेल्स में पूरी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं, क्योंकि अगर आपको दिक्कत होगी तो समझ में नहीं आ पाएगा कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं। यहाँ पे इसको समझिए क्या क्या नोटिस में लिखा गया है। औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षा आईटीआई कैट पूर्व प्रकाशित मेधा सूची, यानी कि पहले से जो प्रकाशित हुई थी मेधा सूची उसके आधार पर औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में द्वितीय चक्र सीट आवंटन के पश्चात, यानी कि उसके बाद भी बहुत सारे स्टूडेंट का एडमिशन नहीं हुआ, उन औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों के अंतर्गत विभिन्न N C S T V T पाठ्यक्रमों में उपलब्ध रिक्तियों के विरुद्ध ऑफलाइन काउंसलिंग साक्षात्कार हेतु आवश्यक सूचना। जो स्टूडेंट का सिलेक्शन सेकेंड राउंड में नहीं हो पाया है उसके लिए थर्ड allotment letter जारी किया गया है, इसका एडमिशन ऑफलाइन होगा। तो यहाँ पे हर एक टॉपिक को समझिए तब आपको एडमिशन प्रोसेस समझ में आएगा, नहीं तो आपको खुद समझ में नहीं आएगा कि हमको क्या करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता परीक्षा प्रवेश आईटीआई कैट 2020 में सम्मिलित सभी अभ्यर्थी संबंधित आईटीआई संस्थान, यानी कि जितने भी बचे हुए सब जी जितने भी कॉलेज है उसके लिए दिया गया है नोटिस। प्राचार्य तथा सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है कि आईटीआई कैट 2020 की पूरी प्रकाशित मेगा सूची के आधार पर प्रथम अथवा द्वितीय चक्र की ऑनलाइन काउंसलिंग के माध्यम से विभिन्न एनसीवीटी एससीवीटी पाठ्यक्रमों में हुए सीट आवंटन के तदनुसार नामांकन के पश्चात शेष रिक्त पाठ्यक्रमों के संभावन संस्थानवार, यानी कि जितने भी स्टूडेंट का छूटा हुआ था उससे रिलेटेड ये नोटिस है। इसको शॉर्ट फॉर्म में समझिए, इसको उतना पढ़ने से क्या फ़ायदा है, इसीलिए आपको हम शॉर्ट फॉर्म में पढ़ा देते हैं। इन सीटों को भरने हेतु ऑफलाइन मॉप अप काउंसलिंग दिनांक अट्ठाईस दो दो हज़ार इक्कीस से प्रारंभ होगा, यानी कि इसका मॉप ऑफलाइन काउंसलिंग अट्ठाईस दो दो हज़ार इक्कीस से प्रारंभ होगा। यह ऑफलाइन काउंसलिंग के परिषद कार्यालय आईएएस संघ भवन पटना हवाई अड्डा के निकट पटना में आयोजित होगा, यानी कि इसका ऑफलाइन काउंसलिंग पटना में होगा। उसके बाद भाग लेने हेतु आईटीआई कैट 2020 में सम्मिलित सभी पात्रता प्राप्त अभ्यर्थियों, चाहे वह पूर्व की ऑनलाइन काउंसलिंग के आधार पर नामांकित हो या न हो, या में मॉप काउंसलिंग में भाग लेने हेतु ऑनलाइन विलिंगनेस आमंत्रित किए जाते हैं। यानी कि आपके साथ एक विलिंगनेस एक फॉर्म फिल करवाया जाएगा। यहाँ पे देखते हैं कब से फिल होगा, उसके भी बात कर लेते हैं डिटेल्स में। इसको थोड़ा समझिए तब आपको एडमिशन प्रोसेस समझ में आएगा, नहीं तो नहीं आ पाएगा। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, आईटीआई कैट 2020 में सम्मिलित सभी पात्रता प्राप्त अभ्यर्थियों को चाहे पूर्व में ऑनलाइन काउंसलिंग किए जाते हो, ऑनलाइन विलिंगनेस दिनांक इक्कीस दो दो हज़ार इक्कीस से दिनांक पच्चीस दो दो हज़ार इक्कीस तक प्राप्त किए जाएंगे। यानी कि विलिंगनेस का जो प्रोसेस है वो ऑनलाइन होगा। यहाँ पे आपको ऑनलाइन Willingness form फिल करवाया जाएगा। जो भी थर्ड allotment लेटर में जिसका नाम नहीं आएगा और जिसका आया था सेकेंड में उसका भी रद्द कर दिया गया सेकेंड में, उसका भी थर्ड में आने का चांसेज है। उसके बाद इक्कीस दो दो हज़ार इक्कीस से दिनांक पच्चीस दो दो हज़ार इक्कीस तक प्राप्त किए जाएंगे। मेधाक्रम सहित साक्षात्कार कार्यक्रम परिषद की वेबसाइट पर दिनांक सत्ताईस दस दो हज़ार इक्कीस तक उपलब्ध करा दिया जाएगा। यानी कि सत्ताईस तारीख तक सब कुछ मेधाक्रम लोड कर दिया जाएगा कि किसका एडमिशन होगा और किसका नहीं, और अट्ठाईस तारीख से सबका एडमिशन चालू हो जाएगा। उसके बाद क्या लिखा है, उपरोक्त कंडिका के एक अनुसार विरुद्ध मॉप यूओपी काउंसलिंग के पाठ्यक्रम संस्थान हेतु बीसीसी बोर्ड चौबीस ग्यारह दो हज़ार बीस द्वारा परिषद की वेबसाइट पर अपलोड किए गए मेधा सूची, जिसे अभ्यर्थी वेबसाइट के होम पेज पर डाउनलोड करके रैंक कार्ड लिंक पर क्लिक करके अपना रोल नंबर, जन्म तिथि डालकर मेधा सम विलिंगनेस देने हेतु आवेदन योग्य होंगे। आपको रैंक कार्ड डाउनलोड करके और पटना जाना है विलिंगनेस के लिए। ऑफलाइन आपको काउंसलिंग कराया जाएगा वहाँ पे और आपका फाइनल मेरिट लिस्ट निकाल करके एडमिशन लिया जाएगा। नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा कि हमको क्या करना है, हर एक प्रोसेस को समझना यहाँ पे संभव है ये। तो वहाँ पे देखिए कैसे करना है विलिंगनेस, उसका भी हम वीडियो शूट करके अपलोड कर देंगे इस चैनल पे, तो वो देखते रहिए क्या करना है। परिषद के website B C C board Bihar dot home page पर जाकर willingness for I T I CAT दो हज़ार बीस mock counselling round offline counselling link पर क्लिक करके प्रावधान के अनुसार निर्देशित जगह पर I T I CAT अपना 2020 का रोल नंबर एवं जन्मतिथि डालकर मेधाक्रम की सूची जानकारी प्राप्त करके सबमिट और विलिंगनेस बटन पर क्लिक करें, उसका प्रिंट निकाल ले, जिसके बाद उसका कोटिवर मेधाक्रम में ऑप्शन आईडी अंकित होगा। इस प्रिंट को काउंसलिंग के समय लाना अनिवार्य होगा। आप लोग को एक Willingness form फिल कर लेना है। जब काउंसलिंग होगा तो उसमें आपका आवेदन में नाम आएगा कि आपका एडमिशन होगा या नहीं। आपको Willingness form कैसे फिल करना है उसका भी मैं वीडियो शूट कर दूंगा इस पर।
उसके बाद क्या है कि उपरोक्त कंडिका तीन के अनुसार निम्नलिखित काउंसलिंग में सम्मिलित होने के लिए एक वर्णिता अवधि में अपना विलिंगनेस ऑनलाइन सबमिट करना अनिवार्य है। यानी कि एक बार में ही विलिंगनेस सबमिट करना अनिवार्य कर दिया गया है। यहाँ पे देखिए विलिंगनेस प्रोसेस का प्रक्रिया बताया गया है कि उपरोक्त में आप लोग समझिएगा तभी संभव होगा। उसके बाद काउंसलिंग कार्यक्रम दिनांक सत्ताईस दो दो हज़ार इक्कीस के परिषद की वेबसाइट से दिया गया है। उसके बाद ऑनलाइन विलिंगनेस देने वाले अभ्यर्थी दिनांक सत्ताईस दो दो हज़ार इक्कीस से प्रकाशित किए जाने वाले जिलावार डिस्ट्रिक्ट जिला के अनुसार काउंसलिंग हेतु परिषद कार्यालय I S भवन पटना हवाई अड्डा के निकट उपस्थित होंगे। जो लोग विलिंगनेस का फॉर्म फिल करेंगे उस लोगों को पटना जाना होगा। ये सबको समझिए, नहीं तो आपका एडमिशन नहीं होगा फिर से। इसीलिए हम बार बार कह रहे हैं, समझिए। उसके बाद है कि यहाँ पे थोड़ा समझने वाली बात सब है। वैसे अभ्यर्थी जो I T I cat 2020 की प्रथम एवं द्वितीय चक्र की ऑनलाइन काउंसलिंग के माध्यम से किसी संस्थान में नामांकित है और संस्थान ब्रांच में परिवर्तन चाहते हैं, वे भी दिनांक इक्कीस दो दो हज़ार इक्कीस से पच्चीस दो दो हज़ार इक्कीस की अवधि में इस मॉक काउंसलिंग हेतु ऑनलाइन विलिंगनेस सबमिट करेंगे। उनके लिए इस संबंधित संस्थान पाठ्यक्रम की अद्यतन उपलब्ध करा दी गई है। यानी कि जो स्टूडेंट को अगर मनपसंद कॉलेज अगर चेंज करवाना है और जो स्टूडेंट नहीं करवाया है वो भी इसमें विलिंगनेस आवेदन देकर के करवा सकते हैं। लेकिन कौन जानता था कि थर्ड मेरिट लिस्ट आएगा कि नहीं, पहले ही बी सी सी बोर्ड सबको डरा देता है, तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं। वही बात तो सब स्टूडेंट को हम समझा रहे हैं, तो समझते नहीं है कोई स्टूडेंट जल्दी। और यहाँ पे बहुत सारा E W S copy of और क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे विलिंगनेस करते समय वो भी थोड़ा जान लेते हैं। Copy of Aadhaar card, Aadhaar card का फोटो सेट लगेगा, छः गो पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगेगा। उसके बाद I T I का एडमिट कार्ड लग जाएगा, pass admit card, first aid, original admit card of I T I cat, admit card original लगेगा, यानी कि उस पर शिक्षक का हस्ताक्षर रहना चाहिए जहां अपने एग्जाम देने गए थे। उसके बाद चार नंबर डॉक्यूमेंट पे rank card of I T I card mock counselling के लिए उसका रैंक कार्ड चाहिए, उसका भी रैंक कार्ड चाहिए मॉक काउंसलिंग का। यहाँ पे भी पार्ट ए एंड पार्ट बी का एप्लीकेशन फॉर्म चाहिए, एडमिशन के समय रजिस्ट्रेशन कराते समय बोनाफाइड सर्टिफिकेट चाहिए। ये सब भी बहुत सारा डिपार्टमेंट के तरफ से ये सब मांग दिया गया है। और भी बहुत कुछ इसमें दिया है। विलिंगनेस को कैसे सबमिट करना है उसका मैं वीडियो शूट कर दूंगा। लगभग आज मैं दोनों वीडियो अपलोड कर दूंगा इस चैनल के माध्यम से, तो आप लोग वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना है।